नमस्कार दोस्तों, आज हम rahu ke upay के बारे में बात करेंगे कि कई लोगों को कंफ्यूजन रहती है कि rahu के हम क्या उपाय करें, क्योंकि उपायों को लेके बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन्स की वजह से वो कई बार गलत उपाय कर लेते हैं और कई बारी जो है इनकम्प्लीट उपाय करते हैं जिनकी वजह से उनको रिजल्ट नहीं मिलते हैं। देखिए, उपाय हमेशा जो है तरीके और सिलसिलेवार से ही करने चाहिए। अगर किसी ग्रह का मंदा असर आपकी लाइफ में उससे संबंधित रेगुलर आ रहा है तो यहाँ पर rahu खाना नंबर आठ की बात करेंगे, जहाँ पर जो है rahu जो है अगर मान लीजिए लगन कुंडली में जो है खाना नंबर आठ में बैठा है या वर्षफल में खाना नंबर आठ में आ गया है, तो ये लगन कुंडली के हिसाब से तो लाइफ टाइम जो है प्रॉब्लम देता ही देता है, पर जो है वर्षफल में आए rahu आठवें खाना नंबर का काफ़ी ज़्यादा उथल पुथल मचा देता है। तो यहाँ पर खाना नंबर आठ का rahu अगर किसी की कुंडली में है तो lal kitab में जो रेमेडी बताई गई है वो रेमेडी ये बताई गई है कि हमें तैंतालीस यानी कि तैंतालीस सिक्के, वो सिक्के कौन से होने चाहिए जो पहले चलते थे, जिन्हें हम सिल्वर का एक तरीके से पैसा होता था, जो एक पैसा, दो पैसा, तीन पैसा, वो भी आजकल मार्केट में मिल जाते हैं। उपाय जहाँ पर किए जाते हैं, सामग्री जहाँ मिलती है वहाँ से मिल जाते हैं। अगर नहीं मिलते हैं तो आप बताइए, आपके एड्रेस पर भी भेज दिए जाएंगे। पर इनका जो तरीका यही होता है कि आपने तैंतालीस यानी कि तैंतालीस सिक्के जो होते हैं, जिनकी पहचान ये होती है जब वो ज़मीन पे गिरते हैं तो उनकी आवाज़ नहीं होती है, आवाज़ ना के बराबर ही होती है, क्योंकि उनका जो भार और जो घनत्व है वो बहुत कम होता है, जिस वजह से वो सिक्के जो जिन्हें हम खोटा सिक्का भी बोलते हैं आज के समय में, क्योंकि वो सिक्के आज के समय में नहीं चलते हैं, तो वो खोटे सिक्के आपने तैंतालीस यानी कि 43 डेज जो है लगातार जो है जल प्रवाह करने हैं अगर खाना नंबर आठ का आपके rahu है। और इसके साथ साथ यहाँ पर rahu आठवें खाने नंबर के लिए ये कहा गया है कि आठ रांगे के टुकड़े या फिर आठ किलो आठ सौ ग्राम आठ रांगे के टुकड़े आपको जल प्रवाह करने हैं। पर यहाँ पर लोग गलती कर जाते हैं कि रांगे के टुकड़े आपको किस कंडीशन में जल प्रवाह करने हैं, ये हमें बहुत जल्दी और बहुत ज़रूरी सोचना पड़ता है, क्योंकि कई लोग जो है इनकम्प्लीट नॉलेज होने की वजह से वो क्या करते हैं कि मान लीजिए आठवें rahu आ गया और चौथे आपके मान लीजिए बृहस्पति ही है या फिर सूर्य ही है, ठीक है ना, तो चौथा घर यहाँ पर क्या होगा, चौथे घर को हमें सबसे पहले समझना है। चौथा घर जो है जल, यानी कि जहाँ पर आप नदियाँ नहरें जो होती हैं जहाँ पर आप जल प्रवाह करते हैं, चौथा घर चंद्रमा का घर है। और rahu को कंट्रोल करने के लिए ही ये उपाय कहा जाता है कि जल प्रवाह करें, क्योंकि चंद्रमा के पास जाके rahu या केतु जो है अपनी शरारतों से बाज आ जाते हैं। उन्होंने कसम खाई हुई है कि माता की गोद में जाके हम शरारत नहीं करेंगे। पर इतना ध्यान रखिए, एक ही गोद में दो बच्चे हैं, एक बच्चा उजड्ड है, एक बच्चा शरीफ है, तो दोनों बच्चे चाहे गोद में हो चाहे कहीं कहीं भी हो, वो आपस में झगड़ा ही करेंगे। तो यही कंसेप्ट आपको दिमाग में बिठाना है कि अगर चौथे घर में कोई भी rahu का दुश्मन या फिर बराबर का ग्रह है तो आपको बहुत सोच समझ के वहाँ पे रेमेडी करनी होगी।
तो यहाँ पर अगर आपने ये रेमेडी करी तो आपने दो ग्रहों की शक्तियों को एक साथ मिला दिया। जो प्रॉब्लम से आप बचने के लिए उपाय करने जा रहे थे वही प्रॉब्लम उससे दुगनी आपकी लाइफ में प्रॉब्लम करेंगी। तो यहाँ पर हमें ये समझ कर उपाय करना है कि आज चौथा घर हमें जरूर देख लेना है। चौथे घर को देख लीजिए, अगर चौथे घर में कोई ऐसा ग्रह नहीं है तब आप रेमेडी ये जरूर कर सकते हैं। पर हमें आठवें rahu के लिए जो है उपाय के क्या तरीके बताए गए हैं, जिसमें कि चांदी का चौरस टुकड़ा जो कि उपाय rahu का भेद बताने के लिए कि rahu अच्छा है या बुरा है, rahu कैसे रिजल्ट कर रहा है, इसके हिसाब से हम रेमेडी करेंगे। दूसरा जो होता है, हमें तैंतालीस सिक्के लगातार जो है जल प्रवाह करने होते हैं। आठ सौ ग्राम जो है या फिर आठ रांगे के टुकड़े, सिक्का धातु जिसे बोलते हैं, वो हमें जल प्रवाह करनी है। या फिर इसके अलावा अगर आपको ये रेमेडी नहीं जो है सूटेबल बन रही है, क्योंकि चौथे घर में अगर कोई दुश्मन ग्रह है, तो और भी रेमेडीज़ हैं जिनको हम कर सकते हैं। rahu के लिए रेमेडीज़ हम दूसरी फिर हम जो है देखेंगे, जिसमें कि जौ को हम गौमूत्र से धो के जल प्रवाह करेंगे और या फिर जो है जौ को दबाएंगे किसी भार के नीचे। इन सब रेमेडियों के जरिए जो है हम rahu को कंट्रोल कर सकते हैं। और rahu को कंट्रोल करने के लिए सिंपली है एक और रेमेडी आ जाती है जिसमें धनिया यानी कि साबुत धनिया जो बीज होता है वो भी हम जल प्रवाह कर सकते हैं। मगर हमें चौथे घर को जरूर देखना होगा, चौथे घर को देखकर ही हम रेमेडी करेंगे। अगर रेमेडी वहाँ पर वो बनती है तभी करेंगे। और इसके साथ साथ रेमेडी तो हमें करनी ही करनी है। रेमेडी के साथ साथ जब भी आप डॉक्टर से दवाई लेते हैं तो आपको दो चीज़ें बताई जाती हैं, एक होता है परहेज और एक होता है नियम। नियम होता है दवाई का, परहेज होता है आपको कुछ खाने पीने का और बाकी सब चीज़ों का अपनी लाइफस्टाइल में कैसे आप चेंजेस लाके उस दवाई का जो आपको डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब की है उसका फ़ायदा मिल सके। क्योंकि सिर्फ रेमेडी करने से ही वो चीज़ें आपकी सही नहीं हो जाती है, आपको रेमेडी के साथ साथ प्रैक्टिकल भी होना पड़ेगा। प्रैक्टिकल इसलिए होना पड़ेगा कि rahu से संबंधित जो चीज़ें हैं उनसे आपको बचाव करना पड़ेगा। आपके घर में कोई ख़राब इलेक्ट्रॉनिक्स, मोबाइल, ये सब चीज़ें, आपका rahu मंदा आ गया तो आप दक्षिण दिशा वाले मकान में मत रहिए। अगर मान लीजिए कोई रेंट पर भी जा रहा है तब भी आप उसको अवॉइड करिए कि आप रेंट पे जा रहे हैं और आपका दक्षिण मुखी मकान हो गया तो आप रेंट पे तो गए, आपने किराया भी दिया, साथ में बीमारियां और जो है प्रॉब्लम्स भी अपने लाइफ में ले ली, इनका भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये ध्यान रखकर ही आप रेमेडी परफॉर्म करें। और rahu को अच्छा रखने के लिए साफ सफाई रखें, अपने नाखून काट के रखिए हाथ के, और जो है ससुराल से संबंध सही रखिए। घर में इलेक्ट्रॉनिक्स और ये सब चीज़ें अननेसेसरी चीज़ें इकट्ठी मत होने दीजिए। और जो है किसी से भी जो है उस समय इलेक्ट्रॉनिक का सामान देखिए, इलेक्ट्रॉनिक का सामान गिफ्ट मत दीजिए। और इसके अलावा देखिए मैं सब लोगों से यही एक जो है गुजारिश करना चाहूँगा कि फ्री का सामान मत लीजिए किसी से भी। देखिए, आपको ऊपर वाले ने कमाने के लिए इतना काबिल बनाया हुआ है कि आप कमा के चीज़ें जोड़ सकें। आप दान करें, गरीबों को दान करें, आप मतलब ले मत। जब आप कमाने लायक हैं, सब कुछ करने लायक हैं, तो आप फ्री की चीज़ें लेकर क्यों अपने ग्रहों को और अपने जो है कुंडली के बैठे अच्छे ग्रहों को दूषित करते हैं। जैसे कि अब खाना नंबर चार में ही मान लीजिए बृहस्पति अच्छा है और अब बृहस्पति यहाँ पर अच्छा होने के कारण यहाँ पे उसकी अच्छाई को बरकरार रखने के लिए आपको घर में पूजा जो है मना की गई है। पूजा से संबंधित मैंने वीडियो ज़रूर बनाई है, उसमें और बताया है कि पूजा आपको घर में क्यों नहीं करनी है, क्योंकि हम वो चीज़ें, वो डिवोशन, वो सब कुछ नहीं दे पाते हैं घर की पूजा में जो कि हम बाहर जाके मंदिर में दे पाते हैं। तो यहाँ पर जो है राहु खाना नंबर आठ में आने के बाद भी कुछ चीज़ें डिमांड करता है आपसे। अगर आप उसकी डिमांड पूरी नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पर जो है आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आना स्वाभाविक है। तो राहु के लिए यहाँ पर सिक्के की बात की गई, राहु के लिए यहाँ पे खोटे सिक्के की बात की गई, राहु के यहाँ के जौ की बात की गई, गौमूत्र की बात की गई। तो हमें इन चीज़ों को देख कर ही समझ के उपाय करना है। आंख बंद करके जो है आप रेमेडी सिक्के धातु की मत करिए। अगर करेंगे तो परेशानी होगी, जब परेशानी होगी तो उसको रिवर्ट करने के लिए कोई इसमें रास्ता नहीं होता है, ये आप मान के चलिए। अगर आप ये सब करेंगे तो परेशानियां पता नहीं कहाँ कहाँ से आएंगी और जो है आ, समय आपका ऐसे ही उल उल जुलूल रेमेडीज़ में गुजरता जाएगा। तो दोस्तों I hope आप लोगों को ये जो है इन्फॉर्मेशन काफ़ी पसंद आई होगी और कुछ ना कुछ आपको इसको सीखने को मिला होगा। तो इसके लिए जो है मैं आपसे बस ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अपना लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए, ताकि मुझे जो है आपका जो है प्यार मिल सके, मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़े और मैं आपके लिए कुछ और अच्छी इन्फॉर्मेशन लाने के लिए आप जो है प्रेरित रहूं। तो नेक्स्ट पोस्ट में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए मुझे। नमस्कार।